Hello everyone, welcome back to Current Affairs by Ravi YouTube channel and this is Aditi. जैसे कि आप सभी को पता ही है, आज जो है बजट 2024 पेश किया गया हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी के द्वारा छठी बार, लगातार छठी बार जो है इन्होंने बजट पेश करा है। और फ्रेंड्स जो है हमारे नए संसद भवन में पहली बार बजट पेश हुआ है, ठीक है। इस बार का जो बजट है ये आपका है अंतरिम बजट। जैसे कि आप सभी को पता ही है, अभी जो है लोकसभा के चुनाव होंगे, इसलिए जो है अंतरिम बजट इस बार का पेश किया गया है। अंतरिम बजट में होता क्या है, इसमें जो है नई सरकार के तक आने तक का जो है बजट का खर्च और आय का ब्यौरा जो है वो दिया जाता है। और इसी के ऊपर आज की वीडियो रहेगी। इसमें हम ये भी जानेंगे अंतरिम बजट के बारे में कि अंतरिम बजट होता क्या है और बाकी भी जो है बजट से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 2024 के वो डिस्कस करेंगे। लास्ट में जो है स्टैटिक जीके का पार्ट रहेगा। वीडियो के साथ आप एंड तक बने रहिए, आपके लिए जो है काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल वीडियो रहेगी आपके सभी अपकमिंग एग्जाम्स के लिए। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी फर्दर डिस्कशन। देखिए, सबसे पहले तो जानते हैं जो बजट शब्द है फ्रेंड्स, इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। आप बजट तो पढ़ रहे हो, आपको पता होना चाहिए कि बजट जो है इसका मीनिंग क्या होता है। तो बजट शब्द जो है ये आपका फ्रेंच भाषा के वर्ड बोगेट से आया है, ठीक है, जिसका कि मतलब होता है चमड़े का थैला। फ्रेंड्स, संविधान के अनुच्छेद 112 के अनुसार जो है आम बजट एक वित्त वर्ष में सरकार की आय व्यय का लेखा जोखा होता है। और अगर बात करें हम स्वतंत्र भारत के पहले बजट की, तो पहला बजट जो है स्वतंत्र भारत का ये आपका पेश किया गया था 1947 में, ठीक है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने जो है आज यानी कि 1 फरवरी 2024 को जो है सरकार का अंतरिम बजट 2024 पेश किया। तो फ्रेंड्स देखिए, बार बार बात आ रही है अंतरिम बजट की, तो आइए जानते हैं कि अंतरिम बजट आखिर होता क्या है। तो अंतरिम बजट जो है ये चुनावी वर्ष में नई सरकार चुने जाने तक थोड़े समय के लिए जो है सरकारी खर्चों और राजस्व ब्यौरा होता है। अर्थात ये जो है ये पूर्ण बजट के आने तक के लिए एक अस्थायी जो है वो प्रावधान है। तो फ्रेंड्स अब हम जानते हैं अंतरिम बजट 2024 से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, यानी कि अंतरिम बजट 2024 में जो है क्या क्या इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स हैं वो अब मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहला ही हमारा क्वेश्चन है, जो अंतरिम बजट 2024 है ये आपका किसके द्वारा पेश किया गया, ये तो आप सभी को ही पता होगा। Right answer option number A रहेगा आपका, निर्मला सीतारमन, जो कि हमारी वित्त मंत्री हैं। फ्रेंड्स इन्होंने जो है अंतरिम बजट 2024 को पेश किया है। इस बजट में है क्या क्या तो वो जानते हैं। देखिए, वित्त मंत्री सीतारमन जी का कहना है कि सरकार जो है ये दो हज़ार सैंतालीस तक जो है भारत को विकसित भारत यानी कि विकसित राष्ट्र बनाने के लिए काम कर रही है, ठीक है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत फ्रेंड्स जो है 80 करोड़ गरीब परिवारों को मुफ्त राशन पहुंचाया गया। इस योजना के तहत जो है बीपीएल कार्ड वाले परिवारों को हर महीने प्रति व्यक्ति 4 किलोग्राम गेहूं और 1 किलोग्राम चावल जो है वो मुफ्त दिया जाता है। वित्त मंत्री ने कहा कि सरकार जो है ये सर्वसमावेशी विकास के दृष्टिकोण के साथ जो है वो काम कर रही है।
सरकार जो है चार प्रमुख समूहों, जिनमें कि गरीबों, महिलाओं, युवाओं और किसानों पर जो है ध्यान केंद्रित कर रही है। वित्त मंत्री का कहना है कि सरकार ने जो है फ्रेंड्स 10 वर्षों में 25 करोड़ लोगों को बहुआयामी गरीबी से क्या करा है, ऊपर उठाया है। आगे जानते हैं तो देखिए पीएम स्वनिधि योजना जो थी, इसके तहत 78 लाख स्ट्रीट वेंडर्स जो होते हैं उन्हें ऋण दिया गया, ठीक है। उन्होंने कहा कि 2.3 लाख स्ट्रीट वेंडर्स जो थे इन्हें तीसरी बार ऋण मिला और पीएम जनधन योजना के तहत जो है फ्रेंड्स 34 लाख करोड़ रुपए के प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण से सरकार को जो है 2.7 लाख करोड़ रुपए की जो है वो बचत हुई है। नेक्स्ट अगर बात करें कौशल भारत मिशन के तहत तो फ्रेंड्स इसके तहत जो है 1.4 करोड़ युवाओं को प्रशिक्षित किया गया और 54 लाख लोगों को जो है वो कुशल बनाया गया। कौशल भारत मिशन के तहत जो है फ्रेंड्स 3000 नए आईटीज भी जो है स्थापित हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट, वित्त मंत्री सीतारमन जी का कहना है कि पीएम मुद्रा योजना ने जो है 22.5 लाख करोड़ रुपए के 43 करोड़ ऋण जो है ये जारी किए। नेक्स्ट आगे देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। तो देखिए पीएम किसान सम्मान योजना के तहत जो है प्रतिवर्ष 11.8 करोड़ किसानों को सीधी वित्तीय सहायता जो है वो प्रदान की गई। बजट में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने कहा कि सरकार ने जो है किसानों को सशक्त बनाने पर जोर दिया है और 4 करोड़ किसानों को जो है पीएम फसल बीमा योजना का लाभ भी दिया गया है। पीएम किसान योजना से जो है फ्रेंड्स 11.8 करोड़ लोगों को आर्थिक मदद जो है वो मिली है। पिछले वित्त वर्ष में जो है सेवन I I Ts, sixteen I I I Ts और seven I I M S, fifteen AIIMS और 390 जो है वो विश्वविद्यालय स्थापित किए गए। उच्च शिक्षा में महिला नामांकन जो है ये 10 वर्षों में फ्रेंड्स आपका बढ़ा है 28%। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी का कहना है कि जनसांख्यिकी, लोकतंत्र और विविधता की त्रिवेणी यानी कि थ्री डी ट्रिनिटी भारत के जो है हर सपने को क्या करेगी, पूरा करेगी। प्रधानमंत्री आवास योजना जो है फ्रेंड्स ये कोरोना की चुनौतियों के बावजूद भी ग्रामीण क्षेत्र के 3 करोड़ घरों को बनाने का लक्ष्य सरकार ने प्राप्त कर लिया है और अगले 5 वर्षों में जो है 2 करोड़ और घर बनाने का जो काम है वो पूरा किया जाएगा। देश में जो है आपके 1 करोड़ घरों को सौर ऊर्जा के जरिए जो है 300 यूनिट बिजली मुफ्त दी जाएगी। इस बार के बजट में जो है रक्षा खर्च को 11.1 फीसदी बढ़ा, बढ़ाने की बात कही गई है और हालांकि इसका बड़ा हिस्सा जो है फ्रेंड्स वो आपका पेंशन और सैलरी के लिए होगा।
नेक्स्ट देखिए, जो सर्वाइकल कैंसर है फ्रेंड्स, इसको रोकने के लिए जो है सरकार ने टीकाकरण लेकर आई है सरकार इसके लिए। इससे क्या होगा कि लड़कियों को जो है सर्वाइकल कैंसर से बचाने के लिए उन्हें मुफ्त टीका दिया जाएगा। आयुष्मान भारत योजना के तहत जो है सभी आशा कर्मी और आंगनबाड़ी आंगनबाड़ी जो कर्मचारी हैं फ्रेंड्स, उन्हें सुविधा मिलेगी। किस योजना के तहत? आयुष्मान भारत योजना के तहत। वहीं बात करें पीएम किसान संपदा योजना की, तो इसके तहत जो है 38 लाख किसानों को लाभ हुआ है और सरकार जो है फसल की कटाई के बाद की गतिविधियों में जो है निजी सार्वजनिक निवेश को बढ़ावा देगी। सभी कृषि जलवायु क्षेत्रों में जो है फ्रेंड्स नैनो डैप के अनुप्रयोग का विस्तार किया जाएगा और 2013-14 के बाद जो है समुद्री खाद्य निर्यात जो है ये दोगुना होने की पृष्ठभूमि में पांच एकीकृत एक्वा पार्क जो है स्थापित किए जाएंगे। लखपति दीदी का जो लक्ष्य है वो दो करोड़ से बढ़ाकर तीन करोड़ किया गया। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने कहा कि नौ करोड़ महिलाओं वाले 83 लाख स्वयं सहायता समूह ग्रामीण सामाजिक आर्थिक परिदृश्य को जो है वो बदल रहे हैं। स्वयं सहायता समूहों की सफलता ने जो है एक करोड़ महिलाओं को फ्रेंड्स लखपति दीदी बनने के लिए सशक्त बनाया है। रक्षा उद्देश्य के लिए जो है गहन तकनीक को मजबूत करने के लिए नई योजना शुरू की जाएगी और चालीस हजार रेल बो, बोगियों को जो है वंदे भारत मानकों के अनुरूप में जो है वो बदला जाएगा। सरकार अगले वित्त वर्ष में जो है बुनियादी ढांचे के निर्माण में फ्रेंड्स 11.11 करोड़ रुपए खर्च करेगी। नेक्स्ट देखिए, वित्त वर्ष 2025 में जो बुनियादी ढांचा व्यय सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी है फ्रेंड्स, ये जो है 3.4 परसेंट होने का अनुमान लगाया गया है। 2030 तक 100 मिलियन टन की कोयला गैसीकरण और द्रवीकरण क्षमता जो है वो स्थापित की जाएगी। ई बसों को जो है अधिकाधिक अपनाने को जो है प्रोत्साहित किया जाएगा और वहीं बायो मैन्युफैक्चरिंग, बायो फाउंड्री की जो है नई योजनाएं शुरू की जाएंगी। राज्य सरकारों द्वारा जो है मील के पत्थरों से जुड़े सुधारों के लिए फ्रेंड्स 50 वर्षीय ब्याज मुक्त ऋण के रूप में जो है पचहत्तर हजार करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। लक्षद्वीप सहित द्वीपों पर बंदरगाह कनेक्टिविटी सुविधाओं के लिए जो है फ्रेंड्स काफ़ी सारी परियोजनाएं जो है शुरू की जाएंगी, ये जो है 2024 के अंतरिम बजट में कहा गया है। नेक्स्ट देखिए, वित्त वर्ष 2014 के लिए राजकोषीय घाटे का जो लक्ष्य रखा गया है फ्रेंड्स वो संशोधित कर घरेलू कर सकल घरेलू उत्पाद के 5.8 परसेंट कर दिया गया है, जो कि पहले था आपका 5.9 परसेंट, ठीक है। वही बात करें फाइनेंशियल ईयर 2025 के लिए जो राजकोषीय घाटा है उसका लक्ष्य कितना रखा गया, तो उसका लक्ष्य जो है ये 5.1 परसेंट जो है ये आंका गया है। बात करें फाइनेंशियल ईयर 2024 की फ्रेंड्स, इसका जो कुल व्यय है देखिए फ्रेंड्स, फाइनेंशियल ईयर 2025 के लिए राजकोषीय घाटे का लक्ष्य रखा गया आपका 5.1 परसेंट। वहीं बात करें फाइनेंशियल ईयर 2024 का कुल व्यय संशोधित होकर जो है वो आपका हो गया है 44.90 लाख करोड़ रुपीस। वित्त वर्ष 2024 में उधार के अलावा कुल प्राप्तियां जो है ये आपकी है 27.56 lakh crore rupees. Financial year 2025 में जो कुल उधारी का लक्ष्य है वो रखा गया है 11.75 लाख करोड़ रुपीस। फाइनेंशियल ईयर 2024 की कर प्राप्तियां जो है वो है 23.24 लाख करोड़ रुपीस। वहीं बात करें फाइनेंशियल ईयर 2026 तक राजकोषीय घाटे का जो कम करने का लक्ष्य है फ्रेंड्स वो कितना रखा गया है, तो वो आपका रखा गया है 4.5 परसेंट। फाइनेंशियल ईयर 2025 सकल बाजार उधार 14.13 लाख करोड़ रुपए जो है वो देखा गया है। सीतारमन जी जो है फ्रेंड्स कहती हैं कि पिछले 10 सालों में जो हमारा करदाता आधार है वो बढ़ा है, यानी कि हमारा टैक्स पेयर बेस जो है फ्रेंड्स वो पिछले 10 सालों में बढ़ा है, ये सीतारमन जी का कहना है। और प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कर ढांचे में जो है वो कोई भी बदलाव नहीं किया गया। निर्मला सीतारमन जी ने अपने बजट भाषण के दौरान जो है आयकर को लेकर किसी भी तरह की नई घोषणा नहीं की और इनकम टैक्स स्लैब जो है वही बना रहा। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें जो है आपका इनकम टैक्स स्लैब जो है वही बना रहा जो कि पिछली बार 2023-24 के बजट में था। उसका मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देती हूँ। तो उसमें जो है आपको अगर आपकी आय जो है वो ज़ीरो पॉइंट से तीन लाख के बीच, इसके बारे में आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देती हूँ। तो इसमें दो जो है आपको फ्रेंड्स टैक्स कैसे देना पड़ेगा, अगर आपकी आय जो है वो ज़ीरो से तीन लाख के बीच में है तो आपको जो है कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। अगर आ, आपकी आय जो है वो तीन से छः लाख के बीच है तो आपको जो है पाँच परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। अगर वहीं आपकी आय जो है फ्रेंड्स वो छः से नौ लाख के बीच है तो आपको जो है दस परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। अगर आपकी आय जो है वो है नौ से बारह लाख के बीच तो आपको जो है पंद्रह परसेंट टैक्स लगेगा। अगर आपकी आय बारह से पंद्रह लाख के बीच है तो आपको जो है देना पड़ेगा बीस परसेंट टैक्स। और अगर आपकी आय जो है वो पंद्रह लाख से ऊपर है फ्रेंड्स तो आपको जो है टैक्स देना पड़ेगा तीस परसेंट, ठीक है। और सरकार जो है ये व्यक्तिगत करदाताओं के लिए वित्त वर्ष 2010 तक लंबित पच्चीस हजार रुपये तक की प्रत्यक्ष कर मांगों को वापस लेगी। नेक्स्ट देखिए, अंतरिम बजट में वित्त वर्ष 2011-15 तक जो है दस हजार रुपये तक की विवादित प्रत्यक्ष कर मांगों को वापस लेने का प्रस्ताव भी शामिल है। इसमें जो है स्टार्टअप्स, सॉवरेन वेल्थ द्वारा किए गए निवेश पेंशन फंड के लिए कर लाभ मार्च 2025 तक जो है वो बढ़ाया जाएगा। वित्त वर्ष 2015 में उधार के अलावा जो है कुल प्राप्तियाँ फ्रेंड्स 30.80 लाख करोड़ रुपए होने का अनुमान है और फाइनेंशियल ईयर 2025 की जो कुल व्यय है ये 47.66 लाख करोड़ रुपए अनुमानित की गई है। तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन antrim budget 2024 से जुड़ी। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। अब मैं आपको जो है बजट से जुड़े इंपॉर्टेंट स्टैटिक जीके का जो है एक बार क्विक रिवीजन करवा देती हूँ, ठीक है। आपको बजट से रिलेटेड स्टैटिक जीके के भी सभी क्वेश्चन जो है वो पता होने चाहिए, तो उन्हीं के बारे में अब हम देखेंगे। तो देखिए बजट शब्द जो है फ्रेंड्स इसका अर्थ क्या है? तो बजट शब्द का अर्थ होता है चमड़े का थैला, यानी कि option number A right answer रहेगा। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, बजट शब्द की जो उत्पत्ति है फ्रेंड्स ये किस भाषा से हुई? तो इसकी आपकी उत्पत्ति हुई है फ्रेंच भाषा से। Option number B right answer है। नेक्स्ट देखिए, जो भारत में पहला बजट था जो कि 18 फरवरी 1860 को फ्रेंड्स पेश किया गया था, ये किसने पेश करा था? Right answer is option number A, East India Company के जेम्स विल्सन ने जो है भारत में पहला बजट फ्रेंड्स पेश किया था 18 फरवरी 1860 को। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, भारत में जो पहला बजट है ये कब पेश किया गया था? Right answer is option number A, 18 February 1860 को भारत में पहला बजट पेश हुआ था। नेक्स्ट है, भारत में बजट प्रणाली की जो शुरुआत है फ्रेंड्स ये किस वाइसराय के कार्यकाल के दौरान की गई थी? तो इसका राइट आंसर रहेगा आपका option number B, Lord Canning के कार्यकाल के दौरान जो है फ्रेंड्स भारत में बजट प्रणाली की शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, संविधान में जो बजट शब्द है इसकी जगह क्या प्रयोग हुआ है? तो option number C right answer रहेगा फ्रेंड्स। इंग्लिश में आपको एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है ये जो है लाइन मिलेगी बजट के जगह, और हिंदी में आपको वार्षिक वित्तीय विवरण मिलेगा बजट शब्द की जगह। नेक्स्ट देखिए आपका क्वेश्चन, वार्षिक वित्तीय विवरण का प्रावधान जो है ये भारतीय संविधान की किस अनुच्छेद में है? तो राइट आंसर इसका आपका क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 112 में। नेक्स्ट है, किस वर्ष सर विलियम एक्वर्थ की अध्यक्षता में जो है ईस्ट इंडिया रेलवे कमेटी की सिफारिशों पर फ्रेंड्स सामान्य सरकारी वित्त से रेलवे वित्त को अलग कर दिया गया था? Right answer is option number A, 1924 में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करने से पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, जो हमारी लास्ट 12 मंथ्स की Current Affairs की पेड पीडीएफ है फ्रेंड्स वो लॉन्च हो चुकी है, जिसमें कि आपको वार्षिकांक के Current Affairs मिलेंगे 2023 के। अगर आपको बाई करनी है तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं W W dot Ravi books P D F dot com के नाम से है। इसी के साथ आपके लिए एक और गुड न्यूज़ है, जो हमारी इंडियन Polity की पेड पीडीएफ है, जिसमें कि प्रीवियस ईयर के आपको सभी क्वेश्चंस मिलेंगे, वो भी लॉन्च हो चुकी है, वो भी आपको इसी वेबसाइट पे मिल जाएगी। दोनों के ही लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप ज़रूर चेकआउट कर लेना। और इसी के साथ आपके लिए एक और गुड न्यूज़ है, वो क्या, जो हमारा मोबाइल ऐप है फ्रेंड्स वो लॉन्च हो चुका है, Ravi Study IQ GK के नाम से है, आपको प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे आपको जो है डेली क्विज करवाया जाता है, यहाँ पे आपको सभी Current Affairs के क्वेश्चन मिलेंगे टॉपिक वाइज, बाकी भी सभी जो टॉपिक्स वाइज जो है स्टैटिक जीके उसके क्वेश्चंस आपको मिलेंगे इजीली। अगर आपको Geography पढ़नी है, बायो पढ़नी है, कुछ भी आपको पढ़ना है, History पढ़ना है, तो आपको जो है ये ऐप के थ्रू आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद होगी। तो इसलिए आपको ये ऐप डाउनलोड कर लेना है अपने प्ले स्टोर से, ठीक है। Ravi Study IQ GK के नाम से है, लोगो लगा होगा चैनल का। तो इसी के साथ हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट देखिए आपका क्वेश्चन, भारत का जो केंद्रीय बजट और रेलवे बजट है ये किस वर्ष में विलय किया गया था? Right answer is option number C 2017 में। नेक्स्ट है, कौन सा मंत्रालय बजट तैयार करता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, वित्त मंत्रालय द्वारा फ्रेंड्स जो है बजट तैयार किया जाता है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत का जो पहला बजट था वो किसने पेश किया था? तो right answer option number A है, आर के शनमुखम चेट्टी जी ने जो है स्वतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया था। और फ्रेंड्स स्वतंत्र भारत का जो पहला बजट है ये आर के शनमुखम चेट्टी जी ने जो है कब पेश किया था? तो ये इन्होंने पेश करा था 26 नवंबर 1947 को। ऑप्शन नंबर सी जो है एकदम राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा बजट जो है वो भारत का पहला पेपरलेस बजट प्रस्तुति है? तो राइट आंसर इसका आपका क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी, बजट 2021-22 जो है फ्रेंड्स ये भारत का पहला पेपरलेस बजट की प्रस्तुति है। नेक्स्ट देखिए, संसद में कितनी बार पेपरलेस बजट को पेश किया गया? Right answer is option number D, चार बार। तो संसद में जो है कुल मिला के चार बार जो है पेपरलेस बजट पेश किया गया है। कब कब ये मैं आपको बता देती हूँ। तो संसद में जो है 2021 में, 22 में, 23 में और अब जो है 2024 में पेपरलेस बजट पेश किया गया है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, भारत की जो पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री हैं वो आपकी कौन बन गई हैं? तो राइट आंसर इसका आपका क्या रहेगा? Option number D, Nirmala Sitharaman ji जो हैं ये पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री बनी हैं भारत की। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला वित्त मंत्री जो थी फ्रेंड्स उनका क्या नाम था? तो उनका नाम था Indira Gandhi ji. Option number A right answer रहेगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बजट में जो है वो क्या होता है? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी है, उपयुक्त सभी। तो बजट में आपको सरकार की आमदनी और प्रस्तावित योजनाओं पर होने वाले खर्च का विवरण मिलता है, सरकार की कमाई और खर्च का ब्यौरा मिलेगा और मंत्रालय को उनके खर्च के लिए धनराशि का आवंटन। नेक्स्ट देखिए, लगातार छठी बार जो है फ्रेंड्स बजट पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री कौन बन गई? Right answer option number A रहेगा, निर्मला सीतारमन जी जो हैं ये लगातार छठी बार जो हैं बजट पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री बन गई हैं। नेक्स्ट देखिए, भारत में जो निम्न में से कौन सा बजट का प्रकार नहीं है? तो option number D right answer रहेगा इसका, भारत में जो है आरक्षित फ्रेंड्स ये बजट का टाइप नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में शून्य बेस बजट का प्रयोग जो है वो पहली बार किस वर्ष में किया गया था? Right answer is option number C, 1987 में फ्रेंड्स भारत में पहली बार शून्य बेस बजट का प्रयोग हुआ था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसने भारत में जो है सबसे लंबा बजट भाषण दिया है? तो राइट आंसर इसका आपका रहेगा option number B, Nirmala Sitharaman ji ने जो है फ्रेंड्स भारत में सबसे लंबा बजट भाषण जो है वो आपका दिया है। और इन्होंने जो है दो घंटे और 42 मिनट्स का जो है ये भाषण दिया था, ठीक है, सबसे लंबा बजट भाषण था जो अब तक का। अगर वहीं बात करें हम फ्रेंड्स सबसे छोटे बजट भाषण की, तो वो आपका दिया गया था हमारे फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर हीरू भाई मुलजी भाई पटेल जी के द्वारा, कब? 1977 में, ठीक है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, भारत में कितने प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री रहते हुए बजट पेश किया? Right answer option number B है तीन। उन तीन के मैं नाम आपको बता देती हूँ, तो जवाहरलाल नेहरू जी, राजीव गांधी और इंदिरा गांधी जी ने जो है प्रधानमंत्री रहते हुए जो है बजट पेश किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, गणतंत्र भारत का जो पहला बजट था फ्रेंड्स ये किसने पेश किया था? तो ये आपका पेश करा था जॉन मथाई जी ने, option number A right answer रहेगा। कब पेश करा था? तो ये आपको बता देती हूँ, गणतंत्र भारत का जो आपका पहला बजट था फ्रेंड्स ये पेश करा गया था 28 फरवरी 1950 को, ऑप्शन नंबर बी जो है करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, सबसे अधिक बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड किस नेता के पास है? तो ये आपका है मोरारजी देसाई जी के पास, option number A right answer रहेगा। इन्होंने जो है कुल मिला के 10 बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड बनाया है। नेक्स्ट देखिए, 2017 से पहले बजट जो है किस तिथि को पेश किया जाता था? तो 2017 से पहले जो है फ्रेंड्स बजट आपका फरवरी के अंत में आता था और 2017 के बाद जो है इसका टाइम जो है ये चेंज किया गया, ये जो है फरवरी के शुरू में आना शुरू हुआ और ये जो है 11 बजे सुबह आता है बजट, और जो है 2017 से पहले जो है शाम को आता था ये बजट, अब जो है सुबह आता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, 2017 के बाद बजट किस तिथि को पेश किया जाने लगा? Right answer is option number A, 1 February को। नेक्स्ट है जो कि लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, अंतरिम बजट जो है वो क्या, उसे और क्या कहा जाता है? तो option number C right answer रहेगा, उपयुक्त दोनों। तो फ्रेंड्स अंतरिम बजट को हम मिनी बजट कहते हैं और वोट ऑन अकाउंट बजट कहा जाता है, और इस पर इस बार जो है 2024 में अंतरिम बजट अभी तक पेश किया गया। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस 2024 के अंतरिम बजट से जुड़े हुए और बजट के स्टैटिक जीके से जुड़े हुए। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अब मैं आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट लूंगी, जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में राइट करके बताना है कंप्लीट वीडियो देखने के बाद। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपका टेस्ट का है, अंतरिम बजट 2024 को किसके द्वारा पेश किया गया? फोर ऑप्शन आपके पास है, राइट आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन टेस्ट का, सबसे अधिक बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड किस नेता के पास है? फोर ऑप्शंस आपके पास है। इसी के साथ हमने मुझे ये भी बताना है कि निर्मला सीतारमन जी ने जो है लगातार कौन सी बार बजट पेश किया, ठीक है। तो ये थी आज की इंपॉर्टेंट वीडियो और ये थे हमारे टेस्ट के टू क्वेश्चंस। आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में देने हैं और हमारी पेड ई बुक्स के लिए आपने हमारी वेबसाइट विजिट करनी है W W dot Ravi books P D F dot com के नाम से है, और प्ले स्टोर से आपने हमारा मोबाइल ऐप जो है ये डाउनलोड कर लेना है डेली के क्विजेज़ के लिए, स्टैटिक जीके के लिए और Current Affairs के लिए Ravi Study IQ GK के नाम से है। तो आज के लिए इतना ही, अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video and wish you all the very best for your upcoming exams.